Welcome to my YouTube channel sportsblair जो लाया है आप सभी के लिए स्पोर्ट्स से जुड़ी हर एक ज़रूरी और इम्पोर्टेंट खबर। आईपीएल में कल का match Chennai Super Kings versus Sunrisers Hyderabad के बीच खेला गया था। एसआरएच ने पहले बैटिंग करते हुए 171 रन बनाए। जवाब में सीएसके की टीम ने 18.3 ओवर में ही टारगेट हासिल कर लिया। एसआरएच की टीम पहले बैटिंग करने आई और उनकी शुरुआत अच्छी नहीं रही और फॉर्म में चल रहे जॉनी बेयरस्टो जल्दी आउट हो गए। उन्होंने सिर्फ सात रन ही बनाए। फिर एक एक बार फिर तीसरे नंबर पर मनीष पांडे बैटिंग करने आए। उन्होंने एक अच्छी पारी खेली। उन्होंने मैनेजमेंट को बता दिया कि वो एक अच्छे स्ट्राइक रेट से भी रन बना सकते हैं। उन्होंने 46 बॉलों पे इकसठ रन बनाए, लेकिन फिर एक बार वो अपनी पारी को अंत तक नहीं ले जा पाए। डेविड वार्नर ने भी उनका अच्छा साथ दिया और 55 बॉलों पे सत्तावन रन बनाए, लेकिन डेविड वार्नर बिल्कुल अपने फॉर्म में नहीं लग रहे थे उनसे और उनकी स्लो पारी ही एसआरएच के हार का रीज़न बनी। उनकी टाइमिंग भी अच्छी नहीं हो रही थी। वहीं केन विलियमसन ने एक छोटी पारी खे, पारी खेली और टीम को 170 के पार पहुंचाया। उन्होंने 10 बॉलों पे 26 रन बनाए। एसआरएच टीम को अगर जीतना है तो विलियमसन को तीसरे नंबर पर ही खिलाना पड़ेगा। एसआरएच की टीम अब छः मैचेस में पाँच हार के साथ पॉइंट टेबल में सबसे लास्ट में है। वहीं बॉल के साथ राशिद खान ने भी अच्छी बॉलिंग की। उन्होंने अपने एक ही ओवर में फाफ डुप्लेसी और मोइन अली का विकेट निकाल के दिया। तब तक बहुत देर हो चुकी थी, उनको और किसी बॉलर का साथ भी नहीं मिला। भुवनेश्वर कुमार की इंजरी टीम की एक बहुत बड़ी सरदर्दी बनी हुई है और उनका बॉलिंग अटैक बहुत ही ज़्यादा वीक हो गया। अब आगे के मैचेस में देखते हैं सनराइजर्स हैदराबाद क्या करती है। वहीं टारगेट का पीछा करने आई सीएसके की टीम को फाफ डुप्लेसी और ऋतुराज गायकवाड़ ने एक बार फिर अच्छी शुरुआत दिलाई और सीएसके ने पावर प्ले में ही 50 रन बना दिए बिना किसी विकेट खोए। दोनों ने पहले विकेट के लिए एक सौ उनतीस रन जोड़े और सीएसके को जीत का रास्ता साफ कर दिया। फैफ डुप्लेसी ने 38 बॉलों पर छप्पन रन बनाए, वहीं ऋतुराज गायकवाड़ ने चौवालीस बॉलों पर पचहत्तर रन की पारी खेली। सीएसके की टीम अब बिल्कुल बैलेंस नजर आ रही है। उनको हराना बहुत ही मुश्किल सा लग रहा है। उनके पास अच्छे ऑलराउंडर भी हैं, उनके पास बॉलिंग अटैक भी अच्छा है, उनके पास बैट्समैन भी बहुत अच्छे हैं। वो अपने छः मैचों में पाँच जीत के साथ पॉइंट टेबल में फिर से टॉप पर पहुंच गए हैं। धोनी की चेन्नई एक्सप्रेस इस बार सच में एक्सप्रेस की तरह खेल रही है। और रही बात धोनी, धोनी की कैप्टनशिप भी पूरे आईपीएल में लाजवाब है। अब देखते हैं आगे के मैचेस में चेन्नई को कोई टीम रोक पाती है कि नहीं। इसी चैनल में जो लेकर आता है स्पोर्ट्स की हर एक अपडेट्स, और अगर आपको वीडियो पसंद आई तो सब्सक्राइब और लाइक करना ना भूलें।